तो जो पिटाई हुई वो उस घटना के उस संदर्भ में मुझे लगता है कि कम हुई है, उसे ढंग से और मतलब कायदे से धोया जाना चाहिए था, ताकि ये एक सबक उन सारे मुल्लों के लिए हो जो टीवी डिबेट में पहुंचते हैं और उनके नीचे इस्लामिक स्कॉलर लिखता।
हम्म
तुम दाढ़ी बढ़ा लिए हो, मूछ नहीं रखे हो, टोपी पहन लेते हो, उससे कोई इस्लामिक स्कॉलर नहीं हो जाता। भारत के सारे हिंदू लॉयर से बोला कि तुम लोग में कुछ नहीं है ऐसा कि क्यों नहीं एफ I R कर रहे हो, तो दो तीन एफ I R तो कल के कल उसके नाम से हो गई है।
हो गए
पंचर जोड़ जोड़ के और तुम जो है टोपियां सिल सिल के और सलवार सिल सिल के, उससे तुम कितना जी डी पी में कंट्रीब्यूट कर पाओगे या तुम्हारी शक्ति उतनी कहाँ से आएगी, ये एक प्रश्न है। आप पाकिस्तान की हालत देख लीजिए, गधों की जनसंख्या बढ़ती है वहां तो हर्षोल्लास छा जाता है क्योंकि चीनियों को गधे बेचेंगे।
बांग्लादेश,
तुमको हिंदू प्रधानमंत्री से क्या समस्या है? मुस्लिम इतना हो जाएगा तो फिर एक्चुअल में पी एम वही बनेगा और फिर वो शरीयत लागू हो जाएगा।
बिल्कुल।
तो ऐसे लोग तो धमकी ना दे कम से कम हमें, मतलब अखंड भारत और ये कि गजबाए हिंद हो जाएगा।
हिंदुस्तान में अगर सबसे अच्छा कोई मित्र है तो वो हिंदू है, और सबसे अच्छी कोई जगह है, मुल्क है तो हिंदुस्तान है।
ये दोनों स्टेटमेंट उसका सही है। तुम सही में खुशकिस्मत हो कि तुम भारत में पैदा हुए जहां की मेजॉरिटी इतनी टॉलरेंट है कि तुम उसकी बहू बेटियों को हर दिन खींच रहे हो और वो अभी भी रिटेलिएट नहीं कर रहा है।
नमस्कार, मैं हूं किशन मालान और आप देख रहे हैं Khabar India. अभी कुछ समय से एक सोशल मीडिया पर वीडियो तेजी से वायरल हुआ जिसमें जो पैनलिस्ट हैं शोएब जमई, उनका एक वीडियो वायरल हुआ जिसमें उन्होंने कहा कि माशाअल्लाह पूरा एक अखंड भारत हो जाए फिर से, जिसमें हम पच्चीस करोड़ मुसलमान हिंदुस्तान के, पच्चीस करोड़ दूसरी जगह के और पच्चीस करोड़ दूसरी जगह, यानी टोटल पचहत्तर करोड़ जब मुसलमान एक साथ आएंगे और हमें हमारा प्रधानमंत्री मुसलमान होगा तो वो कैसा अखंड भारत होगा और कैसा हिंदुस्तान होगा। इसे लेकर के विवाद ऐसा खड़ा हुआ कि पहले तो राष्ट्रवादियों के तौर पर या फिर जो कहें सोशल मीडिया पर उनकी सुताई की गई, लेकिन अभी हाल ही का एक वीडियो ऐसा आया जिसमें वह टीवी चैनल में एक टीवी चैनल में डिबेट के दौरान गए थे, जहां पर उनकी पिटाई भी हो गई। आज इसी खास मुद्दे पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वरिष्ठ पत्रकार हैं और सबसे बड़ी बात है व्यंग्यकार हैं, लेकिन प्रातः स्मरणीय खासतौर पर Ajeet Bharti जी आज हमारे साथ हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका Khabar India पर।
Thank you
आ, shoaib jamai shoaib jamai की पहले तो सुताई और उसके बाद में टीवी चैनल में पिटाई, कैसी निंदा करेंगे?
निंदा इन इन the sense कि जब हम टीवी जर्नलिज्म की बात करते हैं, टीवी पत्रकारिता की, तो इसमें मतलब ऐसा विकृत रूप आ चुका है कि जो हो रहा है वो कोई असामान्य घटना नहीं है। लेकिन जो एक क्लिप चल रहा है जिसमें subuhi khan उस उस पर चार्ज कर रही हैं, उस क्लिप के पहले का भी एक क्लिप है जो मुझे अभी मिला है, मैंने ट्वीट किया है, जिसमें उन्होंने, चूंकि उनका पति एक ब्राह्मण है संभवतः, तो उससे उत्पन्न पुत्र जो है उनका, उसको ये हराम बता रहा था।
हम्म बिल्कुल।
कोई भी माँ हो या कोई भी व्यक्ति हो, जब इस तरह के शब्द अपने आ, संतान के लिए सुनेगा या सुनेगी, वो उसी तरह से, मुझे लगता है कि सुबुही बहुत कंट्रोल थी, वो उठ कर के उन्हें तो वहीं चप्पल खोल के मारना चाहिए था। मैं हिंसा का समर्थन नहीं करता हूं, लेकिन एक लिमिट होती है कि आप टीवी डिबेट में हो, पहली बात तो ये है। दूसरी बात, जो आप कह रहे हो वो हमेशा जब हम टीवी डिबेट में भी होते हैं, बगल में भी बैठा हुआ व्यक्ति है और उस पर ही हमें आरोप लगाना हो, तब भी हम कहते हैं कि कुछ लोगों के साथ ऐसा है कि उनका हिंदू पति है या मुसलमान है, इस तरह से आप कहते हैं। आप डायरेक्ट उसका नाम लेकर के इस तरह से नहीं कहेंगे। तो जो पिटाई हुई वो उस घटना के उस संदर्भ में मुझे लगता है कि कम हुई है, उसे ढंग से और मतलब कायदे से धोया जाना चाहिए था, ताकि ये एक सबक उन सारे मुल्लों के लिए हो जो टीवी डिबेट में पहुंचते हैं और उनके नीचे इस्लामिक स्कॉलर लिखता, तुम दाढ़ी बढ़ा लिए हो, मूछ नहीं रखे हो, टोपी पहन लेते हो, उससे कोई इस्लामिक स्कॉलर नहीं हो जाता।
हम्म
स्कॉलर अलग तरह के होते हैं। स्कॉलर का टेम्परामेंट वो नहीं होता है कि तुम टीवी पे चिल्ला रहे हो गला फाड़ फाड़ के, और एक तरह से तुम स्कॉलरशिप की जगह वहाँ पे तुम टीवी के माध्यम से रेडिकलाइज करते हो और लोगों को बताते हो कि इस तरह से अगर तुम चलोगे तुम्हारी रीच अधिक होगी, तुम्हें अधिक लोग जानेंगे, और अगर आप आधे घंटे के शो में जा रहे हैं तो ढाई हज़ार रुपये मिलते हैं इनको गेस्ट बनने के लिए।
हम्म बिल्कुल।
तो इनका खाना पीना उसी से चल ही रहा है, इसलिए ये ओवर्टली मतलब बहुत ज़्यादा ये ड्रामेटाइज करके करते, उसी चक्कर में कभी लात खाते हैं, कभी गाली सुनते हैं, जो आज हुआ है।
देखिए, केवल पिटाई तक आपने कहा भाई इनका चाहे घर का खर्चा चले, रोजी रोटी चले, उसका पूरे दिन का ये सब सिस्टम चले, लात खाने से, पिटाई खा, खाने से और तरह तरह की बातें बोलने से यहाँ तक आपत्ति नहीं है। आपत्ति यहाँ पर है कि जब एक सोशल मीडिया पर वीडियो तरह तरह की वायरल होती है, चाहे हमने देखा कि आर एस एस के खिलाफ में नफरती बयानबाजी करना और हिंदू राष्ट्र को लेकर के आपत्ति जताना और फिर उसमें अपना एजेंडा परोस करके, हमने सोशल मीडिया पर देखा कि जब लोग उसे अरेस्ट करने का एक अभियान चलाते हैं, तो ये तो केवल आ, खाना खर्चा चलाने का सिस्टम नहीं रह जाता है।
नहीं नहीं, अब कल ये जो पूरा चला है, और मैंने ये ट्रेंड नहीं चलाया, मैंने ही लोगों से बोला कि इस तरह के विषैले जो लोग हैं, जो इस तरह की बातें लगातार सोशल मीडिया में कर रहे हैं, और इनको देखिए प्रॉपअप करने वाले लोग कौन हैं।
हम्म हम्म
ये लोग पिछले छः आठ महीने में जो है ज़्यादा अधिक आ रहे हैं। इसमें मीर मीर फैज़ल करके आ, कोई है, कोई हसन करके है, कोई आरिफ करके है। ये लोग लगातार फेक न्यूज भी डाल रहे हैं और हाईली कम्युनली चार्ज्ड मैसेजेस कि मुसलमानों के साथ ये हो रहा है, उधर मार दिया, इस तरह की चीज़ें पुश करते हैं। शोएब जमाई का क्या है कि वो पिछले कई दिनों से लोग उसके क्लिप्स जो है ला रहे थे। काजल हिंदुस्तानी को उसने टारगेट किया, जिसके कारण मैंने उसको टैग करके और मैंने भारत के सारे हिंदू लॉयर से बोला कि तुम लोग में कुछ नहीं है ऐसा कि क्यों नहीं एफ I R कर रहे हो।
बिल्कुल
तो दो तीन एफ I R तो कल के कल उसके नाम से हो गई है।
हो गए।
अब जहां तक उसकी बात है कि पच्चीस करोड़ इधर से पच्चीस करोड़ उधर से,
हम्म
खाली नंबर से कुछ नहीं होता है, क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन क्या है। पंचर जोड़ जोड़ के और तुम जो है टोपियां सिल सिल के और सलवार सिल सिल के, उससे तुम कितना जी डी पी में कंट्रीब्यूट कर पाओगे या तुम्हारी शक्ति उतनी कहाँ से आएगी, ये एक प्रश्न है। आप पाकिस्तान की हालत देख लीजिए। पाकिस्तान की स्थिति ये है कि वो इम्प्लोड कर गई है कंट्री, वहाँ पे जनता के पास खाने को नहीं है और वो जियोपॉलिटिकल इश्यूज में आप देखेंगे तो उसकी स्थिति बहुत ही ख़राब हो चुकी है।
हम्म।
तो वो क्वालिटी ऑफ पॉपुलेशन वैसी नहीं है। तुम्हारे पास न्यूक्लियर बम भी है तो तुम यूज़ नहीं कर सकते हो। क्यों? क्योंकि तुमको एक बार कोई डांट देगा तुम बैठ जाओगे। तो पाकिस्तान की स्थिति कुत्तों वाली हो गई है। गधों की जनसंख्या बढ़ती है वहाँ तो हर्षोल्लास छा जाता है क्योंकि चीनियों को गधे बेचेंगे।
बांग्लादेश। हम्म।
इस तरह का जो राष्ट्र है वहाँ से तुम पच्चीस करोड़ जो है मुसलमान ले आओ। बांग्लादेश कौन सा मतलब इकोनॉमिक इंडिकेटर पे कौन क्या कर रहा है वो सबके सामने दिख रहा है। उसका भी पूरा ढाका खुदा हुआ है और वो भी चीन के भरोसे है कि पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर उसका क्रिएट होगा। तो तुम किस पॉपुलेशन को यहाँ पे ला रहे हो? और तुम्हें यह कंफ्यूजन है कि तुम पचहत्तर करोड़ हो जाओगे फिर प्राइम मिनिस्टर चुन लोगे। तो देखिए कि ये इसके मन की भावनाएं हैं कि पचहत्तर करोड़ में ये चुन लेगा और चुन लेगा तो क्या होगा, वही जो गजवाए हिंद इनका जो अल्टीमेट एम होता है।
हम्म। Islamic State.
हाँ, लेकिन ये वो बातें भूल जाती हैं कि तुमने उनसठ कार सेवकों को जलाया था, दंगों की शुरुआत तुमने की और अंत किसने किया ये लोग भूल जाते हैं।
हम्म।
आ, तुम तो उस वक्त मेरे ही साथ काम कर रहे थे दिल्ली में जो हिंदू विरोधी दंगे हुए, कितनी ग्राउंड रिपोर्ट तुमने की, वहाँ पे भी आरंभ इन्होंने ही किया था, दो तीन महीने से योजनाएं बनाई हुई थी, लेकिन बाय sheer number Hindus कि तुम उसे कोने में जब ढकेलते ढकेलते ले जाओगे उसके अस्तित्व पे खतरा बनेगा तो रिटेलिएट करता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो ये ये कंफ्यूजन में है कि सौ करोड़ हिंदू जो है खाली मंदिर में जाएगा, ट्विटर पे ट्विटरबाजी करेगा, ऐसा होता नहीं है। तो उस लिहाज से भी ऐसे लोगों को कभी भी नंबर्स बढ़ा लेने की धमकी, मतलब तुम ये तो भीख मंगाई हुई ना कि तुम्हारे हाथ में जो नहीं है तुम उसके ऊपर आ, मतलब निर्भर हो कि मेरे चाचा का लड़का आ जाएगा, मेरे बुआ का लड़का आ जाएगा और फिर हम तुमको दिखा देंगे।
हम्म। <laughs>
ऐसे लोग ग्राउंड में लात खाते हैं, मुंह सुजा के सुअर जैसा मुंह बना के घर जाते हैं, उनका बैट बॉल भी छीन लेते हैं लोग जो सामने वाले होते हैं। यही होने वाला है शोएब जमाई और ये जो गैंग मतलब इस तरह से प्रोपोगेट करना चाह रही है अपने थॉट को।
हम्म हम्म। हमने आ, उसके बाद में जैसे आ, सोशल मीडिया पर पूरा आ, अभियान जैसा चला, राष्ट्रवादी खासतौर पर उनके द्वारा जो चलाया गया, और उसके बाद जो उन्होंने सफाई जो दी, उन्होंने दो बात कही। एक तो ये कि अखंड भारत की कल्पना करना कब से गलत हो गया और कब से गुनाह हो गया, पहली बात। दूसरी बात, उन्होंने ये भी कहा कि अगर मैंने अखंड भारत की कोई बात कही है तो केवल मैंने एक विचार रखा है और उस पर सही भी है, अगर नंबर, ये उन्होंने कहा है, अगर सही भी है नंबर पचहत्तर करोड़ हो जाएंगे तो हम आसानी से प्रधानमंत्री बना सकते हैं। तो इसमें कब से गलत हो गया अखंड भारत की कल्पना करना?
नहीं, गलत केशव इंटेंट होता है कि तुम्हारा मकसद क्या है। तुम तुमको हिंदू प्रधानमंत्री से क्या समस्या है? मुसलमान तो राष्ट्रपति भी रहा है, मुसलमान पहला शिक्षा मंत्री भी था, अनपढ़ आदमी था। किस धर्म का व्यक्ति, किस डिनोमिनेशन का व्यक्ति मतलब राष्ट्रपति या प्रधानमंत्री नहीं बना है। उसी के उलट आप चले जाइए पाकिस्तान में, बता दो एक हिंदू लड़की सब इंस्पेक्टर बनी थी, आई ए एस मतलब लेवल का नहीं, एस पी नहीं, सब इंस्पेक्टर बनी है, वो भी पिछले मुझे लगता है दो हज़ार इक्कीस में उसको सेलिब्रेट किया गया, कोई हिंदू लड़की यहां तक पहुंची है। स्वतंत्रता के तिहत्तर वर्षों के बाद एक हिंदू लड़की इस ओहदे पे, जो कि बहुत ही सामान्य सी बात है, इस मामले में बांग्लादेश बहुत अच्छा है, उसमें टॉप तक हिंदू जाता है, ऐसा नहीं है कि वहाँ हिंदुओं पे अत्याचार नहीं हो रहा है, बट जो भी है, तो तुम कहाँ जाना चाह रहे हो, तुम्हारा इंटेंट क्या है?
हम्म जाता है,
इंटेंट तुम्हारा गजवा हिंद वाला है, इसलिए अखंड भारत से हमें समस्या होती है। और दूसरे तरह से दो तरह की चीज़ों की डिमांड जो है हमारे तरफ के लोग करते हैं, अखंड भारत उनको बड़ा अच्छा लगता है और दूसरा जो है वो हिंदू राष्ट्र का होता है। हिंदू राष्ट्र दूसरे तरह की अवधारणा है। हिंदू राष्ट्र का मतलब नहीं खाली यहाँ पे हिंदू रहेगा, जो लोगों को क्लैरिटी होनी चाहिए। हिंदू राष्ट्र की अवधारणा होती है कि ऑल इंक्लूसिव, जिस तरह का भारत ऑलरेडी है, हिंदू राष्ट्र कह देने से या उसको मान लेने से केवल यह हो जाएगा जैसे ज्यूज के लिए आपको इजराइल है कि विश्व का कहीं भी यहूदी है तो उसका मदरलैंड फादरलैंड जो भी है एक राष्ट्र है। हिंदुओं के लिए ऐसा कोई राष्ट्र नहीं है कि कहीं पे उसके साथ कुछ हो तो कहाँ पहुंचे। खैर वापस आते हैं शोएब के स्टेटमेंट पे। ये तो जब कल पूरा दिन चला है उसके अगेंस्ट और उसको डर लगने लगा, दो तीन एफ I R हो गई है, तब वो अब ये कि मैं तो मोदी जी जिस पसमानदा को आगे बढ़ाते हैं मैं तो पसमानदा हूँ जी, हाँ उसी समाज से आता हूँ, अखंड भारत तो आप लोग भी कहते हैं, मैं भी कह रहा हूँ।
उसी समाज से आता हूं,
तो अखंड भारत हमारे कहने का अर्थ है कि हमारा जो पहले का, हमारी जो ग्लोरी थी, जो हमारे मंदिरों को तोड़ा जा रहा है, हिंदुओं को काटा मारा जा रहा है, उससे मुक्ति के लिए ये एक पास्ट में आप कह सकते हैं कि लॉन्गिंग होती है कि हम इतने ग्रेट थे, हमारा लीनिएज पाँच हज़ार वर्षों से जो है अनब्रोकन है, तो हम वहाँ तक पहुँचना चाहते हैं।
हम्म
लेकिन वो एक पॉलिटिकल रियलिटी नहीं हो सकती कभी भी आज के समय में, जो भी मांगते हैं, और होगा भी तो जो शोएब जमई बोल रहा है वो एक रियलिटी हो जाएगी।
वो सही है, वो भी सच्चाई रहेगी।
हाँ, मुस्लिम इतना हो जाएगा तो फिर एक्चुअल में पी एम वही बनेगा और फिर वो शरीयत लागू हो जाएगा जो कि वो वहाँ पे बिल्कुल, तो वो वहाँ पे पहुँच।
बिल्कुल, क्योंकि संख्या के आधार पर होना है।
इसलिए मैं भी कहता हूँ कि अगर ये सारे स्टेट तो फेल हो रहे हैं जो अखंड भारत में हम मांग के चल रहे हैं, बांग्लादेश की स्थिति हमें दिख ही रही है, श्रीलंका का आपको दिख ही गया, पाकिस्तान का देख ही रहे हैं, अफगानिस्तान का देख ही रहे हैं, यही चार मेनली चार हैं, और बर्मा का चार हैं, बर्मा भी बहुत अच्छा मतलब कंडीशन में है नहीं, ये हम चाह रहे हैं।
हम्म हाल पता है। हम्म बिल्कुल।
अगर ये हो भी तो भी मैं कहूँगा कि इनको ऑटोनॉमी दे दो कि तुम्हारा डिफेंस या कुछ कुछ हमारे पास रहेगा, बाकी तुम अपना सेपरेट इलेक्टोरेट है, अपना चुनो, अपना प्रधानमंत्री बनाओ या मुख्यमंत्री वहां पे बनाओ, उसको हम सूबों में विभाजित कर देंगे, प्रधानमंत्री का कॉन्सेप्ट नहीं होगा, इंडिया रूल करेगा।
हम्म
ये एक प्रैक्टिकलिटी है। और जो ये लोग कह रहे हैं कि मतलब ये नंबर से और वो नंबर से हम कहीं पे पहुंच जाएंगे, वो उनके मन की बातें हैं। तुम जब रूल कर भी रहे थे भारत के एक बहुत बड़े हिस्से पे, तब भी भारत अकेला ऐसा राष्ट्र है जो चाहे क्रिश्चियन लोगों ने रूल किया दो सौ साल और मुसलमानों ने मतलब एक हिस्से पे, पूरे भारत पे तो ये सब फर्जी का मतलब जो ये कांग्रेस कालीन एजुकेशन सिस्टम है उसमें बताते हैं कि आठ सौ साल राज किया था, कितने भूभाग पे सौ डेढ़ सौ किलोमीटर में सिमट जाता था इनका भूभाग, तो उस तरह का उसको मुगल सल्तनत का के और ये फलाना ढिमका पढ़ाते हैं।
मुगलों ने। हम्म
तो ठीक है, वहाँ तक अगर ये लोग उन यादों में रहना चाहते हैं, भारत जो है कभी भी अपनी पॉपुलेशन जो हिंदू पॉपुलेशन इतना मरा कटा भी तो ये फाइनल फ्रंटियर बन के रह गया और कभी भी पूर्णतः मुस्लिम या क्रिश्चियन नहीं हो पाया। तो हम ऐतिहासिक तौर पे देखते हैं कि हम किस तरह की पॉपुलेशन है। तो जिनको कंफ्यूजन है, जिन लोगों ने सलवार देख के वो तलवार देख के सलवार पहन ली थी, और उधर तो पूरा का पूरा ड्रेस ही ड्रेस कोड ही पाकिस्तान की आर्मी और वहाँ का सलवार, मर्द साले सलवार पहनते हैं, कितने मतलब ऐसा नहीं है कि मुझे सलवार आ, मतलब महिलाएं पहनते हैं तो वो हीन हो गई, लेकिन पुरुष पहनने लगता है तो आप समझ लीजिए किस तरह का वो रहा होगा और उसके पूर्वज किस तरह के लोग रहे होंगे कि अगर उनको साड़ी भी पहना देता तो आज तक ये साड़ी पहनता और उसको सेलिब्रेट भी एक तरह से कर रहे हैं। तो ऐसे लोग तो धमकी ना दे कम से कम हमें, मतलब अखंड भारत और ये कि गजवाए हिंद हो जाएगा। तो शोएब जमई को थोड़ा इतिहास पढ़ना चाहिए, वो मुझे लगता है पढ़ाता भी है कहीं पे वो।
नहीं, दो चीज़ें और उन्होंने महत्वपूर्ण कही कि एक तो भाई मैं भारत माँ का पुत्र हूँ, भारत माँ का सच्चा सपूत हूँ और मैं भी हिंदुस्तानी हूँ।
<laughs>
और दूसरी बात कही कि आ, मैं ये बात कहता हूँ कि हिंदुस्तान में अगर सबसे अच्छा कोई मित्र है तो वो हिंदू है, और सबसे अच्छी कोई जगह है, मुल्क है तो हिंदुस्तान है।
हम्म ये दोनों स्टेटमेंट उसका सही है, लेकिन कोई हिंदू मुसलमान के बारे में सेम स्टेट नहीं, सेम स्टेटमेंट नहीं दे सकता है। देगा भी तो वो असत्य होगा, क्योंकि मुस्लिम्स ने, जो आज के संदर्भ में मैं बात कर रहा हूँ और मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि हंड्रेड परसेंट मुस्लिम ऐसे ही होते हैं, पाँच छः होंगे अच्छे वाले, मुझे उनसे भेंट जो है बहुत कम हुई है, लेकिन ये स्टेटमेंट नहीं दिया जा सकता कि मुसलमान मेरा सबसे अच्छा मित्र है।
हम्म अच्छा दोस्त है।
ये सब कहने की बात है, ये सब होता नहीं है। सबसे अच्छा दोस्त तो छोड़िए, प्रेम से बड़ी तो मतलब उससे बड़ा कोई संबंध जो होता है वो नहीं होता है।
हम्म आप अब्दुल पे आ रहे हैं।
आप लव जिहाद देख लीजिए, लव जिहाद में क्या है, मतलब मित्रता जो है, मित्रता से अधिक प्रगाढ़ जो होता है प्रेम का संबंध होता है।
हाँ, बहुत बहुत आगे है। हम्म
तुम वहां पे क्या कर रहे हो, तुम प्रेम के नाम पे धोखा दे रहे हो। मतलब सात आठ क्राइम चरणबद्ध प्रक्रिया में वो एक तरह से वो कमिट करता है, पहचान छुपाता है, उसके बाद फिर लड़की को मारता पीटता है, लड़की रिफ्यूज करती है, निकाह कर लिया, निकाह करने के बाद जब उसकी सच्चाई पता चलती है तो वो वापस आना चाहती है, उसमें मार के फेंक देगा।
हम्म
निकाह के बाद अगर आप देह दाब के रहना चाह रहे हैं तो बोलेगा मेरे बाप के साथ सो जाओ, मेरे भाई के साथ सो जाओ।
हम्म
ये सारा ऐसा नहीं है कि मैं कोई बिना आंकड़ों और तथ्य के बोल रहा हूँ, ये हर व्यक्ति गूगल आप कर लो आपको मिल जाएगा, ये सारा डॉक्यूमेंटेड है। पिछले मुझे लगता है कि पाँच छः वर्षों में चार सौ पाँच सौ से अधिक इस तरह के नृशंस हत्याएं हुई, ये डॉक्यूमेंटेड है, जो जर्नलिस्ट ने डॉक्यूमेंट किया, स्टेट तो डॉक्यूमेंट करता ही नहीं है।
घटना है। हम्म नहीं करता,
तो हम कैसे तुम पे विश्वास कर लें भाई? तुम जो आतंकवादी लोग हैं, तुम उमर खालिद है ना, एक हजार दिन उसका हुआ है, उसको तुम सपोर्ट कर रहे हो यार।
बिल्कुल। हम्म दिन हो गए जेल में,
जो बोलता है कि कश्मीर जो है भारत का हिस्सा नहीं है, जो बोलता है तुम कितने अफजल मारोगे हर घर से अफजल निकलेगा, वही नारा फिर किसी मकबूल के लिए, किसी अहमद के लिए, किसी सलमान के लिए हर बार लगाया जाता है।
अब जेल निकले
तुम अतीक अहमद जैसे दुर्दांत अपराधियों के साथ खड़े हो जाते हो, और वही उसी तरह का अपराधी हिंदू है संजीव जीवा, जिसको मारा गया, उस पर कोई रोने गाने वाला नहीं है, उस पर कोई नहीं कह रहा है कि योगी जी की व्यवस्था खराब हो गई, बताइए कोर्ट रूम।
जी वाह, चुप्पी साधना।
इसी सिमिलर हुआ ना भाई।
हम्म
अतीक अहमद पे तुम क्यों क्वेश्चन कर रहे थे फिर? लॉ एंड ऑर्डर से तुम कंसर्न थे तो तुम संजीव जीवा ने जो किया, मतलब उसको जो मारा गया उस पर भी करते नहीं, बिल्कुल।
हम्म विकास दुबे भी पुलिस अभिरक्षा में मारा गया था।
तो तुम मुसलमान को बचाना चाहते हो जो अपराधी है, बलात्कारी है, हत्यारा है, लव जिहाद करता है या कुछ भी करता है, तो तुम्हारे लिए केवल और केवल कौम जो है वही इम्पोर्टेंट है। उसके बियॉन्ड तुम्हारे लिए कोई भी चीज, कोई भी बात, कोई भी आइडेंटिटी, ये कि हिंदुस्तान सबसे अच्छा देश है, हाँ बिल्कुल है, तुम्हारे लिए तो बिल्कुल है।
हम्म
तुम जाके देखो बाकी देशों में मुसलमानों की क्या स्थिति है और कितने तरह के प्रतिबंध लगाए जाते हैं। तुम सही में खुशकिस्मत हो कि तुम भारत में पैदा हुए, जहां की मेजॉरिटी इतनी टॉलरेंट है कि तुम उसकी बहू बेटियों को हर दिन खींच रहे हो और वो अभी भी रिटेलिएट नहीं कर रहा है। लेकिन मैं यह जानता हूं कि एक दिन ऐसा आएगा जब हिंदू पक जाएगा, और वो दिन मुझे लगता है कि शोएब जमाई और उसके पूरे गैंग के लिए, जो भी इस तरह के ऑर्गेनाइज्ड क्रिमिनल एक्टिविटीज़ को सपोर्ट करते हैं, उनके लिए वो दिन बहुत ही भयावह होगा।
देखिए, एक बात इसमें हम देखें, उस पहलू पर बात करें जिसमें तीन नाम आते हैं प्रमुख रूप से, चाहे वो शोएब जमाई हो, चाहे वो फिर मोहम्मद जुबैर हो, और चाहे बात करें फिर उमर खालिद का जैसे आपने नाम लिया। जब कोई बात आती है तो उन पर अंकुश क्यों नहीं लगाया जाता? सरकारें कहाँ सो जाती हैं?
देखिए, सरकार का क्या एजेंडा है वो किसी को समझ में नहीं आ रहा है इस मामले में। कोई भी थिंकिंग इंडिविजुअल होगा, जब वो देखता है कि ट्विटर से स्लीपर सेल्स को एक्टिवेट किया जा रहा है, कटी हुई क्लिप्स जो है नुपुर शर्मा की, तो उसके पहले क्या हुआ था, वो तो नोइंगली डाली गई थी ना, जिसको जुबैर जो है एम्पलीफाई करता है।
हम्म बिल्कुल।
एक नॉर्मल अकाउंट ने डाली, जुबैर बोल रहा है कि मैंने नहीं डाला, लेकिन तुमने एम्पलीफाई किया ना, तुम्हारे कारण वो एक क्राइसिस बनती है और तुम्हारे कारण तुम उन सब लोगों को जो कोई जम्मू की मस्जिद से खड़े होके बोल रहा है कि नुपुर शर्मा की जो गर्दन काट के लाएगा दस लाख रुपया देंगे, और ऐसी तमाम भीड़ें जो सरतन से जुदा के नारे लगाने लगी, और उसके बाद छह हफ्तों में छह हिंदुओं की नृशंस हत्याएं हुई। उमेश कोल्हे हो गया, कन्हैया लाल हो गए, उसका कौन लेगा, उस उसका उत्तरदायित्व तो किसका है? और जब सरकार देख रही है, आपने एन आई ए को लगा दिया, फलाना ढिमका लगा दिया, एन आई ए परिणामों की जांच करेगी और उसके बाद क्या होगा वो आप प्रिवेंटिव एक्शंस क्या ले रहे हैं? जस्टिस चंद्रचूड़ जो है फ्री स्पीच के हिमायती हैं और हेट स्पीच पे वो जो है बहुत ही गहन दृष्टि बनाए रखते हैं, लेकिन जस्टिस चंद्रचूड़ को स्वतः संज्ञान लेने में क्यों समस्या होती है कि आपको दिख नहीं रहा है कि सर तन से जुदा का नारा by the very four words that are being used वो कितना हिंसक है? क्या हमारी जुडिशरी को ये नहीं दिखता? जुडिशरी बोल रही है कि हेट स्पीच में पुलिस को या स्टेट को स्वतः संज्ञान लेना चाहिए, उसके लिए किसी और के एफ I R करवाने की प्रतीक्षा नहीं करनी चाहिए। तो आप स्वयं इन सब बातों पे कैसे मतलब चुप रह सकते हो? इसमें सरकार भी चुप रहती है, पता नहीं उनकी कोई कोई छवि वाली या पसमानदा तुष्टिकरण या तृप्तिकरण जो भी चल रहा है उस कारण से हो रहा हो। जुडिशरी जो है एक बार नहीं कई बार इन्होंने इस तरह के मामलों में मुझे लगता है कि ये आइडेंटिटी तलाशते हैं। जब हिंदू बेघर होता है, अतिक्रमण का उस पर चलता है बुलडोजर या ऐसी स्थिति आती है, तो कोई खेड़ी गांव था संभवतः, मुझे लगता है कि उसमें दस हजार से अधिक हिंदू घरों को बोला गया कि आप खाली कीजिए, और इसी सुप्रीम कोर्ट ने उसमें बोला था कि आप इंक्रोचमेंट भी करें और आप लॉ का रिफ्यूज भी सीख करें तो विधि व्यवस्था आपको जो है नहीं करेगी, मतलब कोई सुरक्षा नहीं देगी।
और हल्द्वानी वाला केस आप देख लीजिए, वहाँ पे जो है सुप्रीम कोर्ट ओवर एक्टिव होती है, बोलती है नहीं आपको अल्टरनेट अरेंजमेंट करना होगा, स्टे लगा दिए।
हम्म
तो ये लोगों को दिखता है। अब इसको जो न्यायिक कम्युनिटी है, जो ये संप्रदाय है, जिनको लगता है कि नहीं हम लोग एकदम सही कर रहे हैं, वो आपको बताने लगेगा कि नहीं उसके वकील ने ये कह दिया, फलाना ढिमका कह दिया। ये सब कहने की बातें हैं, क्योंकि हमें भी पता है जस्टिस सूर्यकांत और पारडीवाला की कोर्ट में क्या हुआ था। जैसे वो अनभिज्ञ नहीं थे कि नुपुर शर्मा का उसके बाद जो लोग मरे उसमें कोई हाथ नहीं, हाथ जुबैर का था।
हम्म।
और तुमने बोला कि तुम्हारी जिह्वा के कारण पूरे भारत में जो है आग लगी हुई है। तो ये पता चलता है ना कि या तो आप वास्तविकता से बिल्कुल ही अनभिज्ञ हैं या फिर आप मोटिवेटेड होके कार्य कर रहे हैं, आपको एक तरह की विचारधारा से जो है समस्या है, इस कारण आप मतलब you come very heavy on one particular kind of ideology and you give a leeway to others.